माननी दिग्विजय सिंग जी कुल दस मिनिट कर समय आपके पास मैं दोनिवाद प्रस्ताव जो रखा गया उसका विरोध करता हूँ माननी उपसवादी मौदे प्लेज 2014 का सबका साथ सबका विकास 2019 में परिवर्थत हो गया सबका साथ सबका विक्वास और सबका विश्वास अब विश्वास के अवशक्ता क्यों पड़ी मुख की मुद्दा यही है जो व्यक्ति जिस दंगों में धाई हजार लोग मरे हो उसकी माफी मागने तयार नहीं था जो व्यक्ति टोपी पेनने में तयार नहीं था जो व्यक्ति के इन सरकार का मुस्लिम बच्चों को चातरवती देने के लिए गुजरास सरकार के मुख्यमंत्री के रूप में तयार नहीं था जो व्यक्ति प्रधान मंत्री होते हुए भी राश्पती जी के रोज़ा अफ्तार में जाने के लिए तयार नहीं था वो आज सबसे पहले भाशन में कहते हैं हमें अल्प संख्यकों का विश्वास प्राप करता हूँ मैं उन्हें बधाई देता हूँ मैं उन्हें इस बात की भी बधाई देता हूँ कि आकर सबसे पहले उन्होंने भारती संविधान को नत मस्तक हुए मैं बधाई देता हूँ क्या ये परिवर्तन वाकई में है या केवल जुमला है मैं उनसे अनरोथ करना चाहता हूँ हमें बड़ी प्रसंता होगी अगर वो वाकई में जो कह रहे हैं करके दिखा देए ये देश सब का है हम संसद में आते हैं तो सबसे पहले हम महापनिशत के उश्लोग को पढ़ते हैं अयम निजी परोवेती गरना लगोवे चेतसाम उदार चरितनाम तूवावसदेव कटुम्बगम और साथ में आपने नारायन गुरू का भी जो श्लोग पढ़ा है वो भी बात यही है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास कैसे विश्वास प्राप्त होगा मानिश्वाती मौदे ये सामप्रदायक्ता का जहर कूट कूट कर आप लोगों ने भर दिया है ये भूत ये जिन बोतल में जो बंद था वो निकल गया है और उस बोतल में वापस डालना आसान नहीं है आप कितना ही यहाँ पर आप चेर को देखकर संबोधित करें आप कितना ही चाहते हुए भी मुस्लिम भाईयों के प्रती कि इसाई भाईयों के प्रती सिख भाईयों के प्रती उनका सबका विश्वास प्राप करने का प्रयास करें लेकिन आपके फुट सोल्जर्स जो पू जारखंड में उस लड़के के साथ हुआ ठीक अगर उसने चोड़ी की थी तो आपको क्या अधिकार था कि 18 घंटे तक एक इलेक्रिक पॉल में बांग कर उसकी पिटाई करें अरे वहां क्या सरकार है वहां का पुलिस क्या कर रही थी क्या कर रही थी वह पुलिस जा 18 घंटे तक उसकी पिटाई होती रही उसके बावजूद भी देखने तक नहीं आई अब बताते हैं 11 लोग गिरफतार किया कौन से धारावज गिरफतार किया इविए साब पता नहीं है माननी उपसवपती महुदे इस पूरे देश में जो सामतदायकता का जहर बो दिया है और शुरू सी बोया जाता है शिक्षा बच्चों के मन में आज मुझे इस बात का दुख है बड़ा दुख होता है माननी अकबर ये भारत की संसदी परंपरा का ये खालात में आप लोगों ने पहुचा दिया है ये जहर आसानी से नहीं मिटेगा कितनी कोशिश कर लिए सेस्तिवुद्दे जी ये जहर अब कूट कूट कर आपने इस देश की जनता में भर दिया है मैं आप से कहना चाहता हूँ मान बच्चे गए उन्होंने कहा कि हमारी इस दिक्कते हैं उन्होंने कहा कि मैं तुम्हारा नेता नहीं हूं तुम्हारा नेता पंडे जवालाल नहरू है ये हमारा संसकार और हमारी संस्कृति रहे हैं माननी उपस्वावति महुदे आज हमें इस बात पर सोचना पड़ेगा कि आखिर इस समस्या से कैसे हम लो निदान पापाएंगे मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि आपने मानी सदस कुछ कह रहे थे और कह रहे थे कि हमने वोट बैंक पॉलिटिक्स की है उपसाफती मौदे वोट बैंक पॉलिटिक्स से सबसे बड़ा नुकसान किसी को होता है तो कॉंग्रेस पार्टी को होता है जाजा कमुनेर राइट्स होते हैं वहाँ हिंदू मुसल्मान बढ़ जाता है और आज पूरे देश में किस प्रकार के लोग आज निता उभर कर सामने आ रहे हैं वो लोग उभर कर सामने आ रहे हैं जो हिंदूों को भरकाते हिंदूों में और मुसल्मानों को भरकाते हैं मुसल्मानों में ये सबसी बड़ी चिंता का विशे आज हमारे देश में है मैं आपसे कहना चाहता हूँ माननी होता हूँ मौदे कि आज पूरे देश में हमारे अर्थ विवस्ता चर्मरा गई है आप कहते हैं हम 2024 तक 5 ट्रिलियन आप यहां की एकोनॉमी पर ले आएंगे 5 ट्रिलियन डॉलर एकोनॉमी में लाने के लिए आपको GDP ग्रोथ होना चाहिए 20.11% अब चेदावरम जी हमारे पास बैठें उसको विस्तार से बताएंगे उसी प्रकार से आप देखेंगे किस प्रकार से स्टैटिस्टिक्स के साथ धोका किया गया है दो-दो स्टैटिस्टिक्स की अधिकारियों को भगा दिया गया उनको मजबूरी में इस्तिफा देना पड़ा क्योंकि मन मर्जी से वो जो अनिम्प्लॉइमेंट के आकड़े दे नहीं रहे थे ये आपने जो कहा है दबाओ प्रभाओ आभाओ माननी ये सरकार पूरी दबाओ में काम कर रही है और प्रभाओ डाल रही है हर वर्क पे दबाओ डाल रही है चाहे हमारी constitutional bodies हैं जिन पर यन्होंने दबाओ नहीं डाला उस पर विस्तार से चर्चा की जा सकती है मैं आपसे अनरोद करना चाहता हूँ कि आज पूरे 2019 के राश्टपती जी के भाशन में बिरोजगारी पर कोई चर्चा नहीं हुई सबसे ज़ादा बिरोजगार बिरोजगारी बड़ी है तो इन पांस सालों में बड़ी है 45 साल में सबसे ज़्यादा अनिंप्लॉइमेंट के रजिस्त पा आज फिगर्स हमारे सामने आएं मैं आपसे अनरोद करना चाहता हूँ यहां तक ही अर्विन सुब्रमन्यम जी ने इस बात को स्विकार किया है कि जो जीडीपी के आकड़े आप लोगों ने दिये थे वो सही नहीं थे मैं यह भी कहना चाहता हूँ किस जो पंडिजवाला नहरू जिने कहते थे टेंपल्स आप मॉडर्न इंडिया उनको किस बे तरीके से आप उनका दोहन कर रहे हैं ओएंजीसी जो की सबसे प्रॉफिटेबल हमारा पी एस्यू हुदा करती थी वो दोहजार तेरा चौदा में दस हजार करोड का कैश उसके पास था आपने उसकी ओएंजीसी को मजबूर किया दबाव डाला दबाव डाल कर गुजरा स्टेट प्रेट्रोलियम कॉर्परेशन के जिसके बीस हजार करोड का उसका करजा था मजबूर करके उसको एक्विटी खरी दी गई और हाज जनलती यह रहे है कि 10,798 करोड से कैश घटकर केवल 29.6 करोड बच गया है उसी प्रकार से माननी उपसावाती महोदे हेल जिसको की डिफेंस मिनिस्ट्री का राफेल का काम मिलना था जिसने 11,000 करोड का जिसके पास इसने कैश ट्रांसफर किया था सरकार को अब उसकी हालत यह है कि सत्तरंखा बाटने के लिए 781 करोड रुपे उसे कर्ज लेना पड़ रहा है बाकी और सारे आकड़े हैं मिनिमम आपने कहा गरीबों की बात करते थे नड़्डा जी आपने मिनिमम बैंक अकाउंट जो उसका आपने नियम बनाया और एक साल में पाँच हजार करोड गरीबों की जेब से निकाल कर आपने पड़िक सेक्टर बैंक्स को दिया आतंगबाद की मैं बात करना चाहता हूं माननी सापती मौदे इनके कारेकाल में इन्होंने वादा किया था दो हजाजाद चौदा में कि कश्मीरी पंडितों को वापस सम्मान वापस भेज़ जा जाएगा कितने कश्मीरी पंडित वापस गए नंबर और एक दो साल एक साल में नंबर अफ टेरिरिस्ट इंस्टेंस आफ इंक्रीज़ बाई 177 परसंट इन लास्ट फाइव यर्स यह जवाब मैंने नहीं दिया है सरकार की तरफ से आया है देट्स आफ जवान टेरर अटेक्स हैस इंक्रीज़ बाई 106 परसंट 2017 में 354 थे अब बढ़कर 457 हो गए मैं आप से इन्रूत करना चाहता हूं पुल्वामा की घटना हुई पुल्वामा की घटना में मेरे पास यह प्रमान है यह सिगनल है जम्मू कश्मीर पुलिस का आप चाहें तो मैं इसको पठल पर रखने के लिए तयार हूँ जिसमें की आठ फरवरी 2019 को आई जी के जम्मू कश्मीर के तरफ से सिगनल गया साथ CRPF को, आर्मी को, सब को उसमें कहा गया था I read, before occupying your place of deployment, please sanitize the area properly as there are inputs of use of IED matter most urgent Sir, this is very important the gross intelligence failure of the part of the government Sir, I demand an answer from the Prime Minister Shri S. Mutuparupan Shri S. Mutuparupan not present Shri S. Vizela Satyanat I speak I speak मेरी सिमा है मानने दिविजे जी आप बड़े वरिष राज देता है आप मेरी सिमा समझते है I'll move to Shri Dherik Obrayan Please Please Dherik Obrayan Dherik Obrayan Shri Dherik Obrayan Please sit Shri Dherik Obrayan Shri Dherik Obrayan Please Please all Please Please you go start Please I take two minutes Sir Then I'll move to the next Dr I'm standing Shri Dherik Obrayan No I'll move to Shri Dr Kekesara I'll move to next Speaker Please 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 Please